जय गणेशाय नमः। Shivam Fruit Forest में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपको drip irrigation को कैसे install किया जाता है उसके बारे में ए टू जेड इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना आपको समझ नहीं आएगी। Drip irrigation को install करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होगी वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ये है सेकेंडरी पाइप जो मेन पाइप के साथ अटैच होगी। ये कैंची है जो पाइप को काटने के लिए काम आएगी। ये ड्रिप यहाँ से ड्रॉप ड्रॉप करके पानी आएगा, ये इसके साथ अटैच होगा। ये कनेक्टर है, ये दोनों को अटैच कर के लिए यूज़ होगा, मैं आपको बताऊंगा। ये स्टैंड है जो स्टैंड होगा जिससे ड्रिप, ये होल करने के लिए चीज़ है, मेन पाइप को होल करने के लिए। ये आगे कनेक्टर्स, अगर आपको लेफ़्ट एंड राइट कहीं पे भी टर्न करना हो तो ये यूज़ कर पाएंगे हम बहुत ही आसानी से। मैं बताऊंगा सब कुछ। और ये है पीवीसी सीमेंट, मतलब कि अगर ज़्यादा होल हो गया हो तो पानी गिर रहा हो तो ये इसको होल को बंद करने के लिए यूज़ होगा। चलो आप मैं install करके दिखाता हूँ। तो जितने आपको चाहिए होगी वो उतनी पाइप ले लो, मेरे को इतनी चाहिए है तो कैंची से हम काट लेंगे। ये हमने काट ली है। और हम जो ये है कनेक्टर जो आपको मैंने बताया, ये हम जो इसका ये वाला पोर्शन है जो मैंने फ़ोटो पे भी दिखा रहा हूँ, एक एंड में लगा लेंगे। ये हमने अटैच कर लिया है। हम्म, और हम ये अटैच हो गया है, ये दूसरा एंड लगेगा मेन पाइप पे। और ये आ गया हमारा होल्डर जिससे ये स्टैंड होगा। तो हम इसका जो फर्स्ट होल में है इसमें डाल लेंगे। हमने डाल लिया। अब ये आ गया कनेक्ट ड्रिप का जो मेन पार्ट है जहाँ से ड्रिप से पानी बाहर आएगा, हम ये भी कनेक्ट कर लेंगे। और ये हमारा कनेक्ट हो गया और ये हमारा पूरा रेडी हो गया है। मेन पाइप को अटैच कर लेंगे। चलो आपको दिखाता हूँ कैसे करते हैं। होल डिवाइस के साथ आपको होल करना होगा, जैसे मैं दिखा रहा हूँ वीडियो में ऐसे ही, और ये होल हो जाएगा बहुत आसानी से। और एक ज़रूरी बात, इसमें पानी छोड़ देना। अगर आप पानी छोड़ोगे तो ये जो होल के अंदर जो कनेक्टर है आराम से कनेक्ट होगा। जब थोड़ा सा पानी निकल जाए तो आप पानी बंद कर सकते हैं। तो मैंने अभी ये पानी बंद कर दिया है। ये आ गया कनेक्टर जो इसका शार्प पार्ट है वो हम इस जहाँ पे हमने होल किया है उसके बीच में लगा लेंगे, आराम से जाएगा। अगर पानी नहीं छोड़ते तो बहुत ही मुश्किल से जाता है। देखो रिज़ल्ट आपके सामने है, ये आराम से फिट हो चुका है। मैं जूम करके भी दिखा रहा हूँ आपको। अब यहाँ से थोड़ी सी लीकेज हो रही है तो हम इसको जो हमने आपको ग्लू दिखाई थी पीवीसी सील, इससे हम ग्लू कर देंगे। ये देखो थोड़ी थोड़ी लगा देंगे सो that कि यहाँ से पानी ना निकले। हमारा काम हो गया। हम, मैं आपको पूरा ओवरव्यू दिखाता हूँ। ये मेन पाइप यहाँ से जाएगी। यहाँ पे मैंने सभी कनेक्ट, वैसे ही सभी कनेक्ट कर ली हैं सारे, जहाँ जहाँ थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे। ये देखो, चलो अब ड्रिप को देखते हैं कि हमारा सक्सेसफुल हुई है कि नहीं। हमने पानी छोड़ दिया है और हम यहाँ पे होल्ड कर लेंगे और यहाँ से ड्रिप को खोल लेंगे क्लॉकवाइज। और यस, ये हमारी drip irrigation स्टार्ट हो गई है। बूंद बूंद पानी आने स्टार्ट हो गया। अब इसके साथ आप कंट्रोल कर, कर सकते हैं कि आपको कितना पानी चाहिए, कितनी स्पीड में पानी चाहिए। आप इसको क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज कैसे भी आपको चाहिए वो आप उसको पानी को कंट्रोल कर सकते हैं। और हाँ, बस यही है, सिंपल और सरल। आज के लिए बस इतना ही। लाइक और सब्सक्राइब करके जाइएगा।